रेवाडी के बावल में एक परिवार पर इट पत्थर बरसाने का वीडियो सामने आया है वीडियो में करीब 10 लोग छट पर खड़े होकर अपने ही पडूसी की घर पर पत्थर बरसाते हुए साफ नजर आ रही है परिवार ने आरोपियों के खिलाफ कारवाई करने के लिए स्पी को शिकायत दी है साथ इस सबूत के तौर पर वीडियो को भी भीज़ जा गया है वहीं प्रत्यक्ष दर्शियों ने बताया कि उन्होंने ऐसा मंजर फिल्मों में ही देखा था लेकिन असलियत में ये सब देख कर उनकी रॉंग्टे खड़े हो गए है वहीं इस दोरान एक पत्थर उनके हाथ पर भी लगा है जिसकी वज़े से उनको भी चोटाई है दूसरी और पीडित का कहना है कि उनके घर पर लेंटर डालने का काम चल रहा था इस दोरान उनके बाहु बली पडोसियों ने उन पर इट पत्थर बरसाने शुरू कर दिये जिससे उनके परिवार के लोगों को चोटे आई हैं महीं पब्लिक ने 112 नंबर पर कॉल कर पुलिस को मामली की सूचना दी बहरहाल पीडित ने मामली में नयाय की मांग की है मेरा परिवाल बीपियल परिवार से समंदित है और 28 सितंबर को मेरे घर का रिपेरिंग का काम चल रहा था जिसमें लेंटर डल रहा था और हमारा पडोसी जो है वो भावली परिवार है जिसका मुक्या अनिल कुमार पुत्र पृत्री सिंग है जिसकी कौम जाट है और जिसके इसने अपने परिवार के 15-20 लोगों के साथ मिलकर हम पर पत्रों से पत्राव करे और जिसमें हमारे परिवार के लोगों को चोटे आई पबलिक ने इस वाक्या को देखके 112 नमबर पे कोल किया और जिसके बाद 112 नमबर गाड़ी आई बतादे की जानकारी के मताबिक पीडितों का काफी दिनों से एक गली को लेकर पडोस के ही अनिल के परिवार के साथ विवाद चल रहा है जिसके चलते अनिल के परिवार के लोग उन्हें बार-बार जान से मानने की धनकी देते है बीते दिन आरोपियों ने छट पर खड़े होकर करी पांच मिनट तक उनकी घर पर खूबीट पत्थर परसाए इतना ही नहीं इस पत्थर बाजी में उनके ही पडोस के एक शक्स को चोट भी लगी है जबकि उनकी छट पर रखा सारा सामान शती ग्रस्त हो गया है सत्य खबर के लिए रिवाडी से राजेश चर्मा के रिपोर्ट